Closed doors, I'm a fool for your love.
पूरी पोकेमॉन एनिमे के अंदर ऐश इकलौता ऐसा ट्रेनर है जिसने सबसे ज़्यादा Legendary Pokemons को हराया है। लेकिन क्या तुमने कभी सोचा है कि अगर यहाँ पर ऐश सारे के सारे Legendary Pokemon से लड़ने चला जाए तो वो कितनों को हरा पाएगा, इसका आउटकम क्या निकलेगा? वेल, आज की इस वीडियो में यही बात करने वाला हूँ। एज करेंटली यहाँ पर ऐश सबसे ताकतवर ट्रेनर है पूरे पोकेमॉन एनिमे का एंड सबसे ताकतवर टीम भी उसी की है। और हाँ, एनिमे के अंदर तो उसने लियोन को भी हरा ही दिया, लेकिन हाँ आज की वीडियो में मैं यहाँ पर उसे किसी ट्रेनर के खिलाफ नहीं भिड़वाने वाला हूँ। आज यहाँ पर ऐश अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जंग लड़ेगा सारे के सारे Legendary Pokemon के खिलाफ। और हाँ, अगर तुम्हें लगता है कि ऐश यहाँ पर ज़्यादा Legendary Pokemons को नहीं हरा सकता है तो वीडियो में अंत तक बने रहना, क्योंकि तुम लिटरली ये बात जानकर शॉक हो जाओगे कि ऐश एक्चुअल में कितने सारे Legendary Pokemons को हरा सकता है। तो चलो फिर बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले मैं तुम्हें ये बता दूं कि मैं यहाँ पर Legendary Pokemons को एनिमे के ऊपर लेने वाला हूँ, ना कि यहाँ पर बल्बापीडिया की इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग कि पावर लेवल सबकी क्या है, क्योंकि ऐश ऑब्वियसली एनिमे में लड़ा तो मैं भी यहाँ पर उसी कंपैरिजन एनिमे के बेसिस पे ही करने वाला हूँ कि एनिमे में किस पोकेमॉन को कितना पावरफुल दिखाया गया है, डिस्पाइट the fact कि वो एक्चुअली में कितना पावरफुल है बल्बापीडिया की इन्फॉर्मेशन के मुताबिक। और हाँ, क्योंकि यहाँ पर एक ऑफिशियल बैटल होने वाली है इसलिए यहाँ पर स्पेशल पावर्स अलाउड नहीं है, जैसे कि weather control, time control, life form absorption etcetera. यहाँ पर सारे Legendary Pokemon सिर्फ अपनी मूव्स के दम पर ही लड़ने वाले हैं, क्योंकि ऑफिशियल बैटल में यहाँ पर सब मूव्स के दम पर लड़ते हैं। हाँ, यहाँ पर स्पेशल एबिलिटीज़ यूज़ हो सकती हैं जो कि पोकेमॉन्स के पास हैं, लेकिन हाँ कुछ मिस्टीरियस पावर्स नहीं। और हाँ, यहाँ पर मैं ऐश को थोड़ा फेवर कर रहा हूँ because obviously भाई सामने लेजेंडरीज हैं, इसलिए यहाँ पर ऐश चाहे तो एक साथ अपने सारे के सारे पोकेमॉन्स को भी यूज़ कर सकता है। And yes, last but not the least, इस घमासान युद्ध को स्टार्ट करने से पहले मैं तुम्हें Legendary Pokemons के लेवल्स बता देता हूँ। सबसे पहले आता है लो लेवल, उसके बाद मिड लेवल, उसके बाद हाई लेवल, उसके बाद मैस्कॉट लेवल और उसके बाद सुप्रीम मैस्कॉट लेवल। सो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लो लेवल से। तो लो लेवल के Legendary Pokemons हैं जैसे कि legendary birds, legendary beasts and legendary titans, जिन्हें एनिमे के अंदर सही से स्ट्रैटेजी बना के खेलो तो हराया जा सकता है। अगर बात रही लेजेंडरी बीस्ट्स की, तो लेजेंडरी बीस्ट्स को उतना पावरफुल नहीं दिखाया गया है एनिमे के अंदर, जहां पर सुइकून लिटरली पॉइजन होने के बाद ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया था जर्नीज में। और अननोन मूवी में जो एंटे आया था वो भी यहाँ पर एक रियल एंटे नहीं था, उसकी पावर यहाँ पर मौली की सोच पर डिपेंड करती थी। लेकिन तब भी यहाँ पर ऐश के चारिज़ार्ड ने उसे बहुत अच्छी टक्कर दी थी, वो भी तब जब उसने जस्ट अपनी चारसिफिक वैली से ट्रेनिंग स्टार्ट की थी। तो लेजेंडरी बीस्ट्स को हराने में मुझे नहीं लगता कि ऐश को उतनी मेहनत लगेगी। यहाँ पर वो अपने सेप्टाइल को उतार सकता है विद ओवरग्रो एबिलिटी, लेकिन हाँ सेप्टाइल बेसिकली एंटे के सामने नहीं टिकेगा, तो एंटे को अगर हराना है तो यहाँ पर ऐश उसके लिए लाइकन रॉक का इस्तेमाल कर सकता है। And yes, Lycanroc with full power. और ना सिर्फ लाइकन रॉक, मैं यहाँ पर ऐश के सारे के सारे पोकेमॉन्स को बिल्कुल पीक स्ट्रेंथ पर लेने वाला हूँ। और जहाँ तक बात रही राइको की, राइको पावरफुल है, लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पर नैग्नेटल उसे हरा सकता है with his immense speed. Raikou literally Naganadel को शायद देख भी ना पाए, क्योंकि नैग्नेटल ऑलरेडी यहाँ पर राइको से भी ज़्यादा पावरफुल अपोनेंट टापू कोको से लड़ चुका है और उसे काफ़ी अच्छी टक्कर भी दी थी। सो हाँ, लेजेंडरी बीस्ट्स को हराने में ऐश को उतनी मेहनत नहीं लगेगी। लेकिन जहाँ तक बात रही लेजेंडरी टाइटन्स की, लेजेंडरी टाइटन्स को थोड़ा पावरफुल दिखाया गया है, एज ब्रैंडन के लेजेंडरी टाइटन्स सच में पावरफुल थे।
लेकिन अगर तुम यहाँ पर एक बात नोटिस करो तो ब्रैंडन के रेजी आइस को ऐश के पिकाचू ने हरा दिया था, वो भी तब जब सिर्फ उसके पास होइन रीजन तक का ही एक्सपीरियंस था। तो अगर रेजी आइस के सामने तुम ऐश के सरफेच को डालते हो तो मोस्ट लाइकली यहाँ पर सरफेच भी रेजी आइस को हरा देगा। ऐश सरफेच तो ऑलरेडी यहाँ पर सिंथिया गारचॉम्प तक को स्टन कर चुका है अपने मीटियोर मैच से। और जहाँ तक बात रही रेजी रॉक एंड रेजी स्टील को हराने की, उन्हें भी हराने के लिए ऐश को उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, एज अगर तुम्हें याद हो हंटर जे का सैलेमेंस अकेले ही इन तीनों का काफी आसानी से सामना कर पा रहा था। तीनों अपने कंबाइंड अटैक से भी उसका बाल ही बाका नहीं कर सके थे और ना जाने कितने हाइपर बीम उस पर यूज किए थे, लेकिन वो सबसे बच गया था। लिटरली उस समय वो वन we three कर सकता था, जहां पर वो तीनों के तीनों को अकेले ही यहाँ पर लो टू मिड डिफिकल्टी में हरा देता या मैक्सिमम मिड डिफिकल्टी में। एंड हंटर जी का सैलेमेंस सिंथिया गारचॉम्प से डेफिनेटली कमजोर है और सिंथिया गारचॉम्प को ऐश के मेगा लुकारियो ने हरा दिया था। तो अगर तुम इसे इस तरह से कैलकुलेट करो तो अगर ऐश सीधा यहाँ पे मेगा लुकारियो को उतारता है तो मोस्ट लाइकली मेगा लुकारियो अकेले उन तीनों को हरा देगा। लेकिन हाँ, यहाँ पे तो बात बहुत ज़्यादा ही आगे बढ़ गई है, एज लिटरली हम ऑलमोस्ट एक मिड एलीट फोर लेवल की पोकेमॉन से लड़ने के लिए एक मिड चैंपियन लेवल की पोकेमॉन को उतार रहे हैं। तो हाँ, यहाँ पर तो ये ओवरकिल है। यहाँ पर ऐश अपने चारिज़ार्ड को अगर फुल पावर पे उतार दे तो वो भी यहाँ पर इन तीनों को हरा सकता है। ऑब्वियसली वन we three करके नहीं, लेकिन हाँ वन ऑन वन में वो तीनों को हरा देगा। अब इसके बाद आती हैं लेजेंडरी बर्ड्स। अब लेजेंडरी बर्ड्स की बात की जाए तो यहाँ पर लेजेंडरी बर्ड्स के मामले में ये थोड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाएगा, क्योंकि कभी कभी यहाँ पर लेजेंडरी बर्ड्स उतनी ताकतवर दिखी नहीं है एंड कभी कभी बहुत ज़्यादा ताकतवर दिखी हैं। लाइक अगर तुम यहाँ पर उन लेजेंडरी बर्ड्स को लो जो कि पोकेमॉन द मूवी 2000 में आई थी, तो वो तो भाई बहुत ज़्यादा ताकतवर थी। आर्टिकुनो ने अपने एक ही आइस बीम से ऑलमोस्ट पूरा समुंदर जमा दिया था। लेकिन हाँ, एक ऐसा भी आर्टिकुनो है जिसे चारिज़ार्ड ने फेयर एंड स्क्वायर फाइट में हरा दिया था। लेकिन जर्नी में फिर एक ऐसा आर्टिकुनो आ जाता है जो कि 12 पोकेमॉन को अकेले हरा देता है। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान में रखनी होगी कि चारिज़ार्ड ने यहाँ पे आर्टिकुनो को तब हराया था जब उसने अपनी आधी ट्रेनिंग ही कंप्लीट की थी, क्योंकि यूनोवा में वो काफ़ी ज़्यादा ताकतवर हो गया था अपनी कंप्लीट ट्रेनिंग करने के बाद, almost 3 times more powerful than Hoenn Charizard. तो हाँ, यहाँ पर वो उस आर्टिकुनो को हरा सकता है। और जहाँ तक बात रही मोल्ट्रेस की, इन्फर्नेप यहाँ पर ऑलरेडी मोल्ट्रेस से लड़ चुका है। अब देखो यहाँ पर इन्फर्नेप ऑब्वियसली मेरा मोस्ट फेवरेट पोकेमॉन है, लेकिन ये कहना कि इन्फर्नेप उस फाइट में मोल्ट्रेस को हरा देता, this would be completely absurd, क्योंकि सीरियसली हमने देखा है कि मोल्ट्रेस कितना ज़्यादा ताकतवर था। अगर यहाँ पर इन्फर्नेप की ब्लेज एबिलिटी भी ऑन हो जाती है, I don't think so वो यहाँ पे मोल्ट्रेस को हरा सकता था, क्योंकि वो मोल्ट्रेस सच में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। लेकिन हाँ, जैसा कि मैंने कहा था, ऐश मल्टीपल पोकेमॉन्स यूज़ कर सकता है, तो अगर यहाँ पर ऐश चारिज़ार्ड और इन्फर्नेप दोनों को एक साथ यूज़ कर दे तो हाँ, दोनों एक टीम में आकर मोल्ट्रेस को भी हरा देंगे। और जहाँ तक बात रही ज़ैपडॉस की, ज़ैपडॉस को हराने में भी ऐश को उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, वो यहाँ पर भी अपने लाइकन रॉक का इस्तेमाल कर सकता है। और अगर ज़ैपडॉस को हराने में दिक्कत आती भी है तब भी वो यहाँ पे लाइकन रॉक के साथ सेप्टाइल, सरफेस्ट एंड ड्रैगोनाइट का भी इस्तेमाल कर सकता है। तो हाँ, ऐसे में देखा जाए तो ऐश यहाँ पर लो लेवल को विदाउट मच ट्रबल पार कर लेगा। नेक्स्ट आता है मिड लेवल, और हाँ, मिड लेवल में अब लिटरली बहुत पावरफुल Legendary Pokemons हैं। मिड लेवल में Legendary Pokemons आते हैं जैसे कि Cresselia, Heatran, Urshifu, Type Null and Silvally, Swords of Justice and Guardian Deities. अब यहाँ पर क्रेसीलिया, हीट्रान एंड उर्शिफू, इन तीनों की ही पावर्स यहाँ पर सही से हमें देखने को नहीं मिली है एनिमे के अंदर। काफ़ी कम स्क्रीन टाइम है, इसलिए एग्जैक्ट पता लगाना काफ़ी मुश्किल है कि ये तीनों असल में कितने ताकतवर हैं। बट स्टिल अगर यहाँ पर मुझे ऐसे किसी पोकेमॉन को चुनना होगा इन्हें हराने के लिए, तो मैं यहाँ पर चारिज़ार्ड या इन्फर्नेप या ज़्यादा से ज़्यादा इंसिनरोर को चुन सकता हूँ। जहाँ तक बात रही टाइप नल एंड सिल्वैली की, सिल्वैली को तो ऑलरेडी पिकाचू यहाँ पर हरा ही चुका है एनिमे के अंदर, तो इस पर उतना कुछ डिबेट है भी नहीं। और यही केस यहाँ पर सॉर्ड ऑफ जस्टिस के साथ भी है, क्योंकि सॉर्ड ऑफ जस्टिस की पावर लिटरली सही से देखने को मिली ही नहीं। आई मीन क्यूरम ने उन्हें एक ही अटैक में हरा दिया था और उससे पहले भी हमें सिर्फ थोड़े मोड़े प्रैक्टिस मैचेस देखने को मिले थे केल्डियो के साथ। तो हाँ, यहाँ पर अगर ऐश अपने चारिज़ार्ड, इन्फर्नेप या इंसिनरोर इन तीनों में से किसी का भी इस्तेमाल करता है तो वो सॉर्ड ऑफ जस्टिस को ही मोस्ट लाइकली हरा सकता है। और अगर ये किसी तरह उन्हें मैच नहीं भी कर पाते हैं इन केस, तो यहाँ पर ऐश स्टिल अपने मेगा लुकारियो या फिर ग्रेनिंजा का इस्तेमाल कर सकता है। और अब अगर हम बात करें मिड लेवल में सबसे पावरफुल Legendary Pokemons की, जो थे यहाँ पर गार्डियन डाइटीज़, तो गार्डियन डाइटीज़ में से जो सबसे पावरफुल था टापू कोको, उसको ऑलरेडी यहाँ पर ऐश के पिकाचू ने हरा रखा है अपने जी मूव से। भले ही यहाँ पर ऐश को अपना स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमॉन यूज़ करना पड़ा हो, लेकिन हाँ, ये मैच ऐश जीत गया था। तो हाँ, मिड लेवल में ही ऐश अपने स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमॉन का इस्तेमाल कर चुका है। एंड यस, अभी तो तीन लेवल और बाकी हैं। तो चलिए अब चलते हैं हाई लेवल की तरफ। अब हाई लेवल में लिटरली अलग ही लेवल के Legendary Pokemons आते हैं। इनमें आते हैं lake guardians, forces of nature and Eon duo. अब लेक गार्डियंस को भले ही यहाँ पर यूनिवर्सल लेवल का दिखाया गया हो एनिमे के अंदर, जहाँ पर उन्होंने डियाल्गा एंड पाल्किया को शांत कर दिया था, लेकिन एक बात तुम्हें यहाँ पर नोटिस करनी होगी कि उनकी पावर सिर्फ और सिर्फ डियाल्गा एंड पाल्किया पर ही काम कर सकती है, क्योंकि आर्कियस ने उन्हें बनाया है इस तरह से। अगर वहाँ पर डियाल्गा एंड पाल्किया के अलावा कोई और दो पोकेमॉन लड़ने लगते हैं like Groudon and Kyogre, then despite being weaker than them still यहाँ पर लेक गार्डियंस ग्राउडन एंड कायोगर को नहीं रोक पाती हैं। तो हाँ, लेक गार्डियंस के खिलाफ भले ही ऐश को दिक्कत आए, लेकिन अगर वो अपनी छह सबसे ताकतवर पोकेमॉन्स का इस्तेमाल एक साथ करता है, I mean Pikachu, Greninja, Lucario, Incineroar, Charizard and Infernape, इन सभी का इस्तेमाल अगर वो एक साथ करता है तो पॉसिबली यहाँ पर वो इस फाइट में जीत सकता है। लेकिन अब अगर हम बात करें फोर्सेस ऑफ नेचर की, तो यहाँ पर ऐश अब अपनी लिमिट्स पर आ जाएगा, क्योंकि फोर्सेस ऑफ नेचर के सामने तुम्हें अगर याद हो तो सिंथिया की गारचॉम्प इतनी ज़्यादा हेल्प लेने के बाद ही बहुत बुरी तरीके से पिट रही थी, वो भी बस एक सिर्फ लैंडोरस से ही लड़ने में। और अगर तुम्हें इन तीनों की आपस में जो लड़ाई हुई है वो याद है तो मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत भी नहीं है। I mean black and white की सीरीज़ के वक्त इन तीनों ने जो तबाही मचाई है उसे हम में से कोई भी नहीं भूल सकता है। सो हाँ, यहाँ पर अगर ऐश अपने सारे के सारे पोकेमॉन्स का इस्तेमाल एक साथ कर दे, आई मीन अभी तक उसने अपनी जर्नी में जितने पोकेमॉन्स पकड़े हैं अगर वो सबका इस्तेमाल भी एक साथ करता है तो यहाँ पर जीतना बहुत मुश्किल है। स्टिल यहाँ पर लेकिन थोड़े बहुत चांसेस है that he would barely succeed in defeating them. और अब अगर हम बात करें इयोन डुओ की, जो कि हाई लेवल में सबसे ऊपर है, तो भाई भूल जाओ, यहाँ पर ऐश अपने सारे पोकेमॉन्स के साथ भी नहीं जीत पाएगा, क्योंकि अगर तुम्हें याद हो तो इयोन डुओ अपने फुल पावर में, यानी कि लाटियोस एंड लाटियोस अपने मेगा फॉर्म में आकर सुप्रीम मैस्कॉट लेजेंडरीज के सामने लड़ पा रहे थे। प्राइमल ग्राउडॉन का अटैक रोक देना, प्राइमल कायोगर के ओरिजिन पल्स से बचना, डियाल्गा एंड पाल्किया की roar of time and special rend से बचना, लिटरली बहुत सारे फीट्स हैं Hope and the clash of ages movie में इनके पास। और हाँ, रेक्विजा की ट्विस्टर को भी इन्होंने सपोर्ट किया था अपने साइकिक अटैक से। सो हाँ, यहाँ पर ऐश अगर अपने सारे के सारे पोकेमॉन्स का इस्तेमाल एक साथ भी कर ले तब भी यहाँ पर वो ईओन डुओ को नहीं हरा सकता, because unlike Tornadus, Thundurus and Landorus, ये लोग ना सिर्फ काफ़ी पावरफुल हैं बल्कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट भी हैं और इंटेलिजेंट भी। सो हाँ, यहाँ पर ऐश कम्प्लीटली अपनी लिमिट्स पर आ चुका है और इससे आगे वो नहीं जा सकता, मतलब कि वो हाई लेवल को पार नहीं कर पाएगा।
आप लोगों को कुछ ऐसा ही लग रहा होगा मेरी बातें सुनकर, लेकिन क्या हो अगर मैं ये कहूँ कि ऐश के पास अभी भी एक ऐसा पोकेमॉन है जो कि हाई लेवल के सारे के सारे पोकेमॉन्स को अकेला ही हरा सकता है। अब आप लिटरली अपने मन में सवाल कर रहे होंगे कि भाई ऐसा कौन सा पोकेमॉन है यार जो कि हाई लेवल के सारे के सारे पोकेमॉन्स को हरा सकता है अकेले, और वो ऐश के पास है। वेल, इसका जवाब है the king of sun Solgaleo, जिसे ऑफिशियली यहाँ पर ऐश का पोकेमॉन अनाउंस किया गया था। और सोलगालियो तो लिटरली एक मैस्कॉट Legendary Pokemon है, तो उसके लिए यहाँ पर इन सबको हराना कोई बड़ी बात नहीं है। तो हाँ, ऐश यहाँ पर किसी तरह हाई लेवल को भी पार कर ही गया। लेकिन हाँ, अब आता है मैस्कॉट लेवल, और यहाँ पर ऐश को पता चलेगा कि Legendary Pokemons में असल में कितना दम होता है। अभी तक वो सिर्फ छोटे मोटे Legendary Pokemon से ही लड़ रहा था, लेकिन अब उसका सामना असली Legendary Pokemon से होगा। मैस्कॉट Legendary Pokemons में पोकेमॉन्स आते हैं जैसे कि इटर्नेटस, हीरोडुओ, रेजिगिगस, हो, Yveltal, Xerneas, Kyurem, Zygarde, Lunala, Solgaleo, Necrozma, Zekrom, Reshiram, Rayquaza, Lugia and Mewtwo. और इस लेवल में तो भाई ऐश के पास बस एक ही पोकेमॉन है जो इन सबसे लड़ सकता है, और वो है सोलगालियो। तो अब यहाँ पर सारे चुन्नू मुन्नू को साइड में रख दो, क्योंकि ऐश के बाकी के पोकेमॉन्स इन सभी का सामना कर नहीं सकते हैं। सो हाँ, अब ऐश वाकई अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जंग लड़ रहा है अपने सबसे ताकतवर पोकेमॉन सोलगालियो के साथ। तो क्या यहाँ पर सोलगालियो मैस्कॉट लेवल इसे पार करवा देगा? वेल, ये जानेंगे हम अगली वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो चुकी है एंड अभी तो यहाँ पे असली Legendary Pokemons की फाइट बाकी है। तो हाँ, अगर वो सब भी इसी वीडियो में डिस्कस करूँ तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो वो सब जानेंगे हम पार्ट टू में, जहाँ पर मैं काफ़ी डिटेल में इन सारी बातों को डिस्कस करूँगा। और हाँ, पार्ट टू के लिए लाइक एम रखते हैं दो हज़ार लाइक्स। I know आप लोग ये कर सकते हैं, दो हज़ार लाइक्स आप लोगों के लिए कुछ भी नहीं है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए एंड लाइक कीजिए। और हाँ, उन दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर भेजिएगा जिन्हें लगता था कि Ash Legendary Pokemons के सामने कभी भी नहीं टिक सकता। और हाँ, अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसी पोकेमॉन के अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। And finally thanks for watching.